ये लेक्टटर नमबर 12, चैप्टर 2, आज हमारा चैप्टर 2 का लास्ट लेक्चर होगा बेसिक गंसेट्ट्स Of Auditing, चैप्टर 2 है हमारा इसका लास्ट लेक्चर और प्रिवियस तीन लेक्चर में हमने स्टड़ी किया application of professional skepticism के different case studies में हमने जो situation सामने आएगी किस तरीके से सोचना है उस situation में risk को professional skepticism का apply करते हुए ठीक है यह आगया हमारे बहुत से topic में यह list और इसकी base पे जो understanding हमने develop ही है यह काम आएगी अच्छा सबसे एहम concept के बाद अब यह जो आज concept study करने जा रहे है मुझे यह personally सबसे boring concept लगता है इसमें concept होई नहीं है ठीक है सिरफ याद करने वाला material है memory test लेकिन फिर भी मेरी कोशिश होगी हत्तलिमकान इसको concept चीलिए आपके साथ करूँ खास तोर पे मैं कुछ examples एड़ कर दूँ जिन से यह topic भी समझ आजए understanding clear हो जाए और आगे चलके चुके हमने case studies करनी है तो वो भी इसी बहाने से discuss हो जाए कुछ concepts discuss हम करेंगे authorities कि क्या हमारे auditing profession के उपर कोई regulators, regulated authorities मजूद है या नहीं अगर तो कोई regulated authority मजूद नहीं है तो फिर इसका मतलब क्या होगा कि हर auditor की अपनी मर्जी है वो जैसे चाहे audit करना चाहे करें जो procedure अपनी मर्जी से perform करना चाहे perform करें नहीं करना चाहता ना करें हर auditor अपनी मर्जी की report दे रहा होगा उसमें अपनी मर्जी की language अपनी मर्जी की जैसे हर student के English different है दूसरे से, हर एक vocabulary different है, तो हर auditor अपनी लादर लादर बोर्ट दे रहा होगा, जिसमें लादर लादर वर्डिंग यूज हो रही होगी, और users को समझने में problem आएगे, कि यहाँ पे इससे क्या मुराद है, कोई auditor reasonable assurance का word यूज कर रहा होगा, कोई maximum assurance का word यूज कर रहा होगा, कोई full assurance का word यूज कर रहा होगा, तो users को समझने आएगी, अगर कोई regulators ना हो, लेकिन अगर कोई regulators होंगे, तो वो कोशिश करेंगे कि profession में symmetry लाने की, वो कोशिश करेंगे auditors को guide करने की, कि इस तरह की situation में इस तरह की procedure perform करने है ये problem आजा है तो आपको ये करना चाहिए report issue करनी है तो ये format of report issue करना है opinion देना है तो ये standardized wording होगी ये guidance होगी तो बिलकुल हमारे profession यानि editing profession के कुछ regulators मुझूद है ये regulators दो level पे हैं एक international level पे और दूसरा national level पे नेशनल level पे बता सकते है regulators कोन कोन है अशावाज ICAP और SACP ये दो regulators हैं ये दोनों मिलके काम करते है regulate करते हैं editing profession को हमारे audit से related बहुत सी प्रवियन्स ऐसी हैं जो के SACP ने companies act में के through issue की हैं जैसे qualification of auditor जो बंदा auditor point होगा उसकी qualification क्या होनी चाहिए उसके rights क्या होंगे duties क्या होंगे बगारा बगारा और बहुत से areas पे ICAP guidance प्रवाइड करता है तो national level पे तो ICAP और SACP दोनों regulator शामिल है जो के हमारे syllabus में नहीं है हमारे syllabus में जो regulators है जिनकी understanding obtain करने हैं वह है international level के international level पे कोन regulators हैं दो IFAC जिसे कहते है इंटरनेशनल Federation of Accountants और IAASB जिसे कहते है International Auditing Assurance Standard Board तेक है ये दो authorities हैं IFAC और IAASB तो आज के lecture में हम IFAC और IAASB के बारे में study करेंगे और फिर जो सबसे एहम काम ये दोनों bodies करते हैं सबसे एहम काम वो क्या IAASB करते हैं उनके बारे में study करेंगे कि IAASB क्या होते हैं कैसे एशू किये जाते हैं बंते कैसे हैं ये originate कैसे होते हैं और क्या आज आज़िटर हमने इन सब की requirements को पूरा करना लाजमी है कि कहीं पे हमें उच निच की आज़त है ये हमारे basic concepts होंगे आज के एक regulatory authorities को पढ़ने हैं हमारे audit profession की international level पर regulatory authorities कौन सी हैं और दूसरा हमने ये regulatory authority जो सबसे हम काम करती हैं यानि मर्जी के मताबिक हम इनको comply कर रहे हैं या ना करें यह हमारे आज के lecture का overview है start करते हैं सबसे पहले IFAC के ओपर IFAC है international, IFAC से बनता क्या है? International Federation of Accountants अच्छा यहां पर पहली बात जहन में यह आती है कि अगर IFAC auditing profession की supreme organization है तो इसका नाम International Federation of Auditors होना चाहिए था, IFAD, यह IFAC क्यों है? इसलिए कि पाकिस्तान समेथ पूरी दुनिया में जो auditors होते हैं वो normally chartered accountants होते हैं, ठीक है? इसलिए basically इसका scope wide करने के लिए कि यह जो activities बताएगा वो सिर्फ auditors के लिए नहीं है, वो हर chartered accountants के लिए है इसलिए इसका नाम रखा गया IFAC International Federation of Accountants, ठीक है क्योंकि चाहड़ेट करेंगे, इसलिए यह IFAC लेकिन regulate किसको करता है, audit profession, accounting profession को बता सकते हैं को बड़ी regulate करती है IASB, International Accounting Standards Board, ठीक है? IASB है ना, नाम change होते रहते हैं, इसलिए हम कर रहा था, चलिए बाहराल, IFAC Global Organization, Global Organization, अच्छा मुझे यह बताए, अगर आपने पाकिस्तान में इंटर पास किया हो, FA icon किया हो, ग्यारा सो में से ग्यारा सो नंबर लेगा है, और आप चले जाए UK, आप चले जाए USA, आप चले जाए जर्मनी, वो आपको अपनी लोकल इंटर की क्वालिफिकेशन के बराबर बठाएंगे, ना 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 ना, वो कहेंगे आप आ रहे हैं, बहुत से टेस्टिंग, बाज वकाद एक्विलेंट सर्टिफिकेट्स देते भी हैं, लेकिन बहुत से हमें अडिशनल सबजेक्ट बगरा पेपर्स देने पड़ता हैं, ल की बाज़ेंट जुरी दुनिया की अडिटर्स ने उसी को पढ़ना है उसी के मताभी के मताबिक अपने परोसीजर Pरफाएंगे, इसका फाइदा क्या होता है, आपने पाकिस्तान में एक्वा पड़ना है, जो-जो स्टैंडर्स कंटिंग के, जो-जो स्टैंडर्स पढ़न जर्मनी में, फ्रांस में, इंडिया में, ऐस्ट्रेलिया में, यूएसे में, यूके में, हर जगा पे वही स्टेंडर्ड बढ़ाए जा, थोड़ी बहुत लोकल रिकौर्मेंट्ट से जो था हैं जो ती हैं, जैसे टेक्स की फार एक्जेंपल, वो आपको पता हैं, जैसे लॉ qualification में ऐसा possible नहीं होता, निस्बतन मुश्किल है, और इसकी reason क्या है, इसकी बड़ी reason यह है, हमारी एक international organization है, जो सारे पूरी दुनिया में इस profession को regulate करते है, regulation करने का मक्सद क्या है, symmetry है, हर जगा पे एकी तरह की practice, जैसे अगर पाकिस्तान में किसी company की inventory है, उसको verify करने के लिए जो पाकिस्तान के auditory procedure perform कर रहे हैं, USA के auditory भी वही procedure perform कर रहे हैं, ठीक है, UK के auditory भी वही procedure perform कर रहे हूं, symmetry की वज़ा से, counting में भी सी तरह है, IFRS में भी, और audit profession में भी सी तरह है, symmetry की वज़ा से, हमारी जो international level में movement बहुत आसान हो जाती है, आप एक कंटी से दूसरी कंटी में settle हो सकते हैं, ये बाहराल इसका फाइदा था out of the books जो मैंने आपको बताया, किताब क्या कहती है कि IFA क्या है, किसको support करता है कि जो international standards है, उनको develop किया जाए, उनको apply किया जाए, development and implementation of international standards, इसका main काम ये है, standards को issue करें, ताकि पूरे दुनिया में, जो जो इसकी member bodies है, जो जो इसकी, हर मुल्क इसकी member body नहीं है, ठीक है, लेकिन पाकिसनान इसकी member body है, जिन countries ने इसकी membership नहीं ली, वो फिर क्या करते हैं, वो फिर IFAC के issue किये हुए standards को follow नहीं करते हैं, अपने बनाए हुए, उन्हें खुद बनाने पड़ते हैं, लेकिन वो countries भी जो खुद standard बनाते हैं, वो भी IFAC के standard को सामने रहके बना रहे होते हैं, और sometime तो ऐसा होता है कि exactly वही paragraph नमबर भी वही लेके अच्छा, यहां पर मैंने जानबूज के, आड़िटिंग standard का word use नहीं किया, इसलिए कि IFAC, आड़िटिंग standard भी issue करता है, आड़िटिंग के इलावा कुछ दूसरे standard भी issue करता है, अकाउंटिंग के पहले मैंने कहा दिया आपको, वो तो IAS भी करता है, अकाउंटिंग, नह सिर्फ यह कहा देना कि IFAC, आड़िटिंग standard issue करता है, वो गलत होगा, वो review के standard issue करता है, मैंने एक term बोली कभी, related services, related services नहीं बोली, चले, यह end बताएगा, मैं आपको बता दूगा related services क्या होती है, हमारे syllabus मैं नहीं है, लेकिन वैसे term आपके साथ शेयर कर लूँ, बहतर है, फिर counting profession को promote करता है, जिस तरह समझ लीजिए, और public interest में बात करता है, speak out in public interest, जहां कही public interest involved हो, यह एक तरह से international level पे हमारी audit profession की मुशूरी करता है, जिस तरह labor unions होती है ना, जो के protect करती है labor's के interest को, उसी तरह IFAC पूरी दुनिया में हमारा representative है, वो हमारी audit profession को protect करता है, और जहा कहीं जरूरत हो, auditors का point of view paste करने की, वहां पे in the public interest, और in the editing profession interest, वो अपना point of view present करता है, यह है effect की कुछ activities, standard issue करेगा, representative के तोर पे speak out करेगा in public interest, और promote करेगा accountants को, हमारे accountants को, और ड्वैल भी करेगा standards को, और implement करने में भी help करेगा, clear, अच्छा, जिस तरह हम यह कहें के, पाकिस्तान एक country है, और हकूमते पाकिस्तान की कुछ जिम्यदारियां है, तो हकूमते पाकिस्तान ने इन जिम्यदारियां को पूरा करने के लिए administratively एक structure बनाया हुआ हुआ है, कि पूरी country को different provinces में classify किया हुआ हुआ है, और हर province को उनकी कुछ responsibilities delegate कर दी गए है, जो के अंडर federal government काम करती है, उसी तरह IFAC के जो activities है, यह यह roles है, activities कहले यह roles कहले, इनको पूरा करने के लिए IFAC ने अपने कुछ boards बनाये हुए है, चार boards, ठीक है, यह boards काम हो ही करेंगे, जो IFAC के activities में यह roles में शामिल है, लेकिन हर रेकां उन्होंने direct तियार जो है वो अलाद अलाद कर दिया, जैसे, एक board है IASB, चार boards में से सबसे अहम board हमारे लिए यह है, IASB से क्या बनता है, international auditing and assurance standard board, IASB, यह क्या करता है, auditing और assurance standard, auditing professional, auditing standard issue करता है, इंशार्ट, कौन से standard, फिर दूसरा है IASB, international ethics standard, board for accountants, for auditors क्यों नहीं, पिस चार्ड़े अकांटन ही, auditor होते हैं normally, यह क्या करता है, code of ethics issue करता है, पानी, जी, अमेरा गला कुछ खराब है, इस वज़े से बोलने में कुछ problem होगी, इननों का एक वाट डिग्री भी होती है, CIA, वो होती है, certified internal audit, internal auditors के लिए, वो external auditors के लिए नहीं होती है, हम जो पढ़ने हैं किस लिए पढ़ने हैं? external auditors के लिए, ठीक है, तो वो internal auditors के लिए होती है, वो हमेरे से वैलिवेट नहीं है, पास किजिए खाए, जे, तो IESBA क्या करता है, code of ethics को issue करता है, अच्छा मुझे ये बताइए, क्या, क्या code of ethics की compliance करना जरूरी होता है, बिल्कुल, अच्छा, अगर सिरफ auditing standards के मताबिक audit कर लें, ये काफी नहीं है, कि code of ethics की भी जरूरत पड़ेगी, थाबित कीजिए अभी तक की अपनी studies से, किसी जगह पे हमने पढ़ा हो, code of ethics को इंडर, किस concern में बढ़ा था code of ethics के बारे ना, code of corporate गवानथ नहीं, जी, अगर framework ठीक, applicable of natural protein framework acceptable नहीं हो, ये आडिटिंग सेंडर में भी बात लिखी है, code of ethics में भी लिखी है, नहीं, इसके अडिटर की इंडिपेंडेंस, याद रखें, आडिटर ने आडिट कैसे करना है, किस एरिया को verify करने के लिए क्लिए क्या procedure perform करने है, ये कहां में लिखा हुआ है, ये ISs में लिखा हुआ है, आडिटर के सिचुएशन में independent होगा, किस में independent नहीं है, ये कहां लिखा हुआ है, ये code of ethics में लिखा हुआ है, ज्यादा तर नॉर्म्ली प्रैटिस में auditors को内फेंड को face करना पड़ता है, जिनकी वजय से उनकी independence compromise हो सकती है joint रपोर्ट पड़ेंगे ना उसमेह लिखा सुछी निवोडले पहले आएगा अगा ऑड़ीटर से भी आप है यहां है लेकिन याद रखेंगे आप être यख़ इक यानि open book का मतलब क्या है standard साथ लेके जा सकते हैं अर्डिट के भी international standards हैं लेकिन यह open book नहीं है आप standard साथ लेके नहीं जा सकते हैं और अगर आप बजाहिर लगता है यह बड़ी negative लेकिन असल में फाइदे की चीज़ है असल में फाइदे की चीज़ है असल में फाइदे क्यूंकि जो आप standard लेके जाते हैं ना कभी आप ने देखा कोई ऐसा question जो स्रेंडर खोल के साल्व हो जाता हो शुरू शुरू में शायद एक दो को definition उसने पूछ ले थी नॉर्मली न पूछता है तो हमारा पेपर ओपन बॉक नहीं है इसका फाइदा क्या हुआ हमें जिन को रटा लगाने में comfortable होते हैं लगा लेते हैं उनके लिए गुड नहीं होता है इसके बाद आगे चलते हैं यह कौन सा बड़ी हो गई यह है इंटरनेशनल कांटिंग एडूकेशन यह इंटर्बोर्ड यह किससे डिल करता है एजुकेशन से अचा आपको पता है एक जमाने में आर्टिकल्स चार साल के थे पांच साल के अब क्या तीन साल के करती हैं नहीं अभी भी साधे थीन साल साधे थीन साल लेकिन दुनिया की कुछ कंट्री ऐसी भी हैं जिन में इस अच्छा मुझे यह बताए हैं हम जो सबजेक्ट पढ़ते हैं किस डैफ तक जाके सबजेक्ट पढ़ने यह कौन डिसाइड कर रहा है आई कैप आई कैप कर रहा है पाकिसान में लेकिन याद रखें याद रखें आई कैप यह आई-ए-ए-ई-ए-ई-ड की तरफ से रे आई एएसबी क्या करता है चार्ड गॉंटेट बनने के लिए जो परफेशनल एडूकेशन रिकॉर्ण है जो एक्सपीरियंस जो ट्रेनिंग रिकॉर्मेंट्स रिकॉर्मेंट्स रिकॉर्ड है यह आई एएसबी ने हर मुल्क को इशू की हुई है और उसमें बताता है कि कम कम अजब को कितने सब्जेक्ट पढ़ने चार्ड गॉंटेट बने के लिए कम अजब कितने ऐसे की ट्रेनिंग ज़ूरी है अब हर मुल्क की मर्जी है यह याद रखेए याद रखेए एजुकेशन ब्रेनिंग रिकॉर्मेंट्स बताता है यह वाला बोड चार्ड प्रॉं पेपर आपकर देखें सीए के पेपर और एक आपको फरक नजर आ जाएगा एसीए के पेपर में रहला कम होते हैं एक एक पेपर ज्याता है और फिर इसी तरह वह शाहिद बाद में कुछ स्पेशलाइशन की तरफ भी ले जाते हैं चाहिए सब्जेक्ट पढ़ें चाहिए कुछ उन्हों ने ऑप्शनल भी दिया है यह सारा सिस्ट्रम जो है यह आई-ए-ए-स-बी ने बताया हुआ कि यह यह सब्जेक्ट आपने पढ़ने अब आई-कैप ने का ठीक है हम वह वाले लोकल लेगूलेटर्स होंगे उसको फालू करें तो यह एजूकेशन रिक्वार्मेंट समाझ आगी यह किसने शुरू करनी है इंटरनेशनल कांटिंग एजूकेशन स्टेंडर बोर्ड ने के लिए मिनिमम रिक्वार्मेंट्स क्या है फिर लास्ट पब्लिक सेक्टर आई- यह इशू हो रहे हैं हमारे प्राइवेट सेक्टर के लिए प्राइवेट सेक्टर से मुराद जो प्रफित औरिंटेडर ऑर्ड्नेशन और यह जो IPSES भी यह बोर्ड है यह क्या करता है पब्लिक सेक्टर के लिए जो रिग्नेशन आप फुद बताएं एक कंपनी फार एग इसे तरह क्या इनको इनकी वेरिफिकेशन के लिए अडिटिंग प्रोसीजर एक जैसे होने चाहिए नहीं होने चाहिए डिफरेंट होने चाहिए तो अडिटिंग स्टेंडर में एक तो है आई एस जो कोन इशू करता है आई एस लेकिन पब्लिक सेक्टर और्गनाजेशन का अडिट करने के लिए उनकी अप्रोच उनके अप्जेटिव उनके प्रोसीजर डिफरेंट होते हैं इसे उनके लिए लाइदा से स्टेंडर फब्लिक सैक्टर है क्लियर होगी यह चलिए अब मुझे यह बताइए आई फैक का स्टेटर क्या है यह वर्डवाइड लिडर है किस profession की अडिटिंग यह इंटरनेशन फेडरेशन अफ काउंटर्स लेकिन यह वर्डवाइल लीडर है अडिटिंग की आईफेक का काउंटिंग प्रफेशन से तालुक नहीं है वो तो मैं सिर्फ आपको बताया कि नाम में वर्डवाइल रहा है ठीक है वरना यह किस में इस्प्रफेशन से डिलकरें इसके कितने व Всем बोड़ है 4 सबसे हैं बोड हों साओ लोड इस का सबसे बड़ा काम क्या है है ठीक है और अडेटिंग स्टेंडर्स इश्य哇 परना इस्यू standards on assurance and related services ठीक है और क्या करना इनकी interpretation issue करना issues international auditing practicing statement या international auditing practices note और फिर ये different countries को facilitate करता adoption में implementation में जैसे फर्ज कीजिए अगर मुझे मैं किसी client पर audit कर रहा हूं मुझे कोई situation नजर आ गई जो कि auditing profession में जो auditing standard में उसका जिकर नहीं है मेरे पास एक तो मैं अपनी professional judgment apply कर लो लेकिन तू भी on safe side में क्या करता हूं मैं icap को भी letter लेख सकता हूं कि सर ये situation है बता ये situation में क्या करना अगर तो चोटी मोड़ी situation हो आपनी judgment apply कर लोगा लेकिन critical situation हुई मैं कोगा नी बेतर icap से opinion ले लिया जाए icap को अगर पता हुआ हमें जो accountant बैठे होंगे अगर उनको situation में क्या करना ये पता हुआ वो मुझे बता देंगे वरना वो क्या करेंगे वो IASB से पूछे तो IASB क्या करता है इन standards को adopt करने में implement करने में अगर क्यों प्राब्लम हो उसको facilitate करता है यहां ते clear हो गया चार बॉर्ट हो गये कुए करते हैं फिर next concept की तरफ चलते हैं इंटरनेशनल लेवल पर रेगुलेटर कौन-कौन से हैं आई-फैक और IASB ठीक है आई-फैक का purpose क्या है यह basically role क्या इसका activity क्या है यह इंटरनेशनल लेवल पर अडिटिंग प्रफेशन को गवर्ण करता है यह protect करता है प्रमोट करता है Charged Comptors को और public interest में अपनी presentations होगारा देता है ठीक है और इसके board चार सबसे हैं board कौन सा है IASB ठीक है अच्छा अब यह concept आपको एक सिखा रहा हूँ जो के आपके लिए CFAP लेवल पर काम का वैसे तो यहां पर क्रण्ट लेवल पर भी यूसफुल है लेकिन खास तोर पर CFAP लेवल पर काम है कि इसको नोट कर लीजिए International Counting and Assurance सोरी International Auditing and Assurance Standard Board इसका मतलब है audit में और लफज Assurance में फरक है अब मैं वह फरक आपके सामने रख रहा हूँ हम जो Chartered Accountants है यह different types of services provide करते हैं अपने clients को इन services को दो तरह से हम classify कर सकते हैं शाबार कौन कौन सी एक assurance और एक related services या जिसे यूं कहले non assurance services यह असान हो जाएगा assurance services और non assurance services assurance services में कौन कौन सी examples है ordered review and other assurance services हाँ अशाबार forecast याद है other assurance services जैसे forecast non assurance services में कौन कौन सी है इसमें agreed upon process इसमें इसमें क्लासिफिकेशन कर लेते है related services and other non assurance services other non assurance services इदर भी other की heading है लेकिन यह other assurance services और यह other services में कौन कौन सी है यह दो agreed upon procedures और compilation अब सुनना है और other non assurance services में क्या सकते हैं यह हम code of ethics में बढ़ेंगे सम्टाइम क्लाइंट हमें यह कह सकता है के सर आप हमें external आइटर तो है internal audit के भी services provide करते हैं आप हमें idea services provide करते हैं आप हमारे assets and liability evaluation करते हैं ठीक है हाँ क्या फिर इसमें independence का issue आएगा बिल्कुल आएगा वह हम तब जाके पढ़ेंगे कुछ situation में standard में लाओ करता है कुछ मैं नहीं करता बारा मैं आपको अधर नॉन्शॉर्ण services की example बता रहा था इसको अब आप थोड़ी देर के लिए भूल जाए यह structure आपके बहुत काम आएगा इसको कहीं पर लिख लाए यह लिखा हुआ तो फिर तो ठीक है बहतरीन हो गया अब सुनें assurance engagement में सबसे ज्यादा पर फार्म होने वारी engagement कौन सी है और फिर उसके बाद यह अगेजमेंट यह पर नहीं होगोरा फार्म लेकिन यह वहारी स्लेवस में नहीं है कब जाके पढ़ेंगे सी फ़ाप लेञार उसी तरह रिलेटेड सर्विसेंज में दो तरह की सर्विस आती हैं अग्रिबूम कि नाम की हद तक एक्जैंपल की हद तक हमारे lebos में है वरना हमने इनके बारे में मजीद कुछ नहीं पढ़ना यह कहां जाके बढ़ेंगे सी फैप लवल पे जाके लेकिन यह चीजा में रखेगा मुझे बताये यह नेचर ओफ अगेजमेंट यह नेचर ओफ इंगेजमेंट ये नेच़ ऑफ इंगेजमेंट, एक जासी है नेच़ है जिसके लिए ambreफिये सार्ς को समझाया था किया इन सारी इंगेजमेंट को परफाम करने के लिए एक जैसे ही स्टेंडर होने चाहिए या डिफरेंट होने चाहिए अब सुनेएं, audit engagement पर फाउन करनी हो, तो कौन से standards है? International standards on auditing. International standards, ये bit के लदाइ, डेवेवियों engagement पर फाउन करने के लिए कोन से standard होने चाहिए? International standards on review engagement. Other insurance engagement के लिए कौन से standard है? International standards on other insurance engagement. या international standards on insurance engagement? इंटरनेशनल स्टैंडर पर्फार्म करने के लिकोंसे स्टैंडर्स है इंटरनेशनल स्टैंडर्सटैंडर्सों क्लाईशन दोनों किस सटैंडर्सों होते हैं इंटरनेशनल स्टैंडर्स ओनर रोलेटर्स्री के Without a आइएप।ROं exist. bunları और यह वाहरा उन् और रिवियू एंगेजमेंट होगी तब करना है और आएसे को कब और और बैसे एडिशनल कंसर्ट बता रहा हूं आपको सी फैब के लेवल पे जो सबसे बड़ी एक्जाम दर कमेंट सब्सक्राइब करते हैं जिसका सबसे ज्यादा बता सकता है रिपोर्ट के पॉइंट ओफू से 50 रुपेज ना के अर्डिट की भी रिपोर्ट होगी रिलेटिड सर्विसिस की भी रिपोर्ट दी जाती है इन दोनों रिपोर्ट में सबसे बड़ा फरक जो स्टूर्ट बताएगा 50 रुपे नहीं है लेकिन अगर कंसेप्ट दें दोन शॉर्णस सर्विसे इसमें कोई शॉर्णस होती ही नहीं है ना रिविव यार रहा है यह सामने की बात है कोई बैसे नहीं कोई बैसे नहीं रिखेगा आगे चलके जब रिविव की तरफ चले यहां था क्लियर है चलिए अच्छा मुझे बताएं यह सारे स्टेंडर को इस्यू करता वहाँ इस लिए मैंने यहां पर हाँ लिखा इंट्रेंट अडिट श्रडर नहीं लिखा शोरांस एंड रिलेटिड सर्विस इस लिखा अब आपको समझ आडियों की रिजन किया आगे प्रोसेस अफ ड्वेल्पिंग एंड इस्फ़ इंड नियू आइसस इस फ्रोसेस और यानी एक नया आ यह से कैसे ड्वेल्प होता है कैसे इस्व होता है अगर आप आज से अब यह तो वैसे ना पहले पढ़े ना अभी आपने इंटरनेशन अडिट पढ़ने लेकिन आपक होगी अब आप जब आप सीफ़ाप लेवल पर जाएंगे ना आपको एक नहीं चार बुक्स मिलेंगे और उमेंसे जो एक बुक पहले वाली बुक है जो आडिटिंग की लादा है रिव्यू वगरा की लादा है इतनी मुटी जा बलके बलके उसमें एक स्टेंडर्ड तो ऐसा उसमें कम रिक्वाइर्मेंट्स थी ज्यादा कैसे है? फराड की वज़ा से जैसे उस वक्त फराड कमů अच्छे लोग थे दुर्णा हुब यह US वक्त फराड फराड कम थे उनको करने करने के लिए परी ना समने आपन्स product आले के सामने तो आइड्यक 개छ को क्से बीग मुलक में कोई बड़ा फ्राड अगर सामने आता है ना इनके टीम रिसर्च करने के लिए पहुंच जाती है क्योंकि अगर कोई भी फ्राड सामने आया तो दो में से एक आप्शन होती है या तो बिल्के या तो पहली चीज आडिटिंग स्टेंडर्ड में कोई गर्ड़ड़ है वो कोई सिस्टेंडर्ड में जिकर नहीं था और अगर थैसा तरीका भी होता था ठीकman कलाइंट ही बहुत चलाग था ठीक है लेकिन उस Q estु डो अगर थैस resolve ने जारे दो अगर तो अंगर तो अगर इसको फांस पहन सिकनी किया लेकिन अगर पता चले ये आइडिटिंग स्टेंडर्ड में डिफीशनिश है इस सोइशंड को इस से डिपे नहीं किया गया और ये सिगनिफिकंट एडिपे बडी स्टेंट्ट मा है तो फिर टीम क्या क्रती है इस अगर अगर वो fix asset में fraud हुआ था तो वे topic select करती है fix asset का और फिर अपनी research करती है एक research report बनाती है कि हमारे existing standard में ये topic मुझूद ही नहीं है अब यहां तो इसके लिए नया standard आए या existing standard में रिवीन करनी पड़ेगे तो research report बनाके submit करवा दी जाती है IFACO, IASB को कि sir ये deficiency है अब यहां तो नया standard इशू करें या existing standard में को रिवीन करें जब ये IASB के पास पहुंचता है तो IASB इसको सामने रखे हैं वहाँ बढ़े दमाग बैठे हैं वो decide करते हैं कि requirements क्या-क्या add होनी चाहिए हमारे existing standards में और वो एक rough standard बना लेते हैं रफ standard को कहते हैं explorer draft आप practice में जाके यह term बहुत सुनेंगे explorer draft अब तो तकरीबन हर वक्त कुछ ना कुछ explorer draft pending होते हैं यानि इस वक्त भी बहुत से in process हैं explorer draft आई एस बी ने इसू कर दिया हुए है और उसको अचा explorer draft इसू करने का मकसद क्या होता होता है वह ताकि जितनी भी member countries है वहाँ पर जो चाहर वो अपनी अपनी local practice के हवाले से उनका जो experience है अपने comments है वो शेयर कर सके तो ISB explorer draft produce करता है फिर इस explorer draft को publish किया जाता है comments के लिए publish दो तरीके से किया जाता है एक ISB अपनी website पर और दूसरा member body जैसे पाकिसान में iCAP है iCAP को send कर देगा email के जरीए से यहां जो भी उनका पूरियर मेकनीजम है एक पूरियर comments आगे एक deadline भी रख दी जाती है नॉर्मली वो deadline 120 दिन यहां से ज्यादा होती है deadline रखने के बाद जब comments रसीव हो जाते हैं तो फिर team दुबारा बैठती है ISB की और decide करती है क्यों से comment को हमने accept करना है किसको reject करना है फिर final new ISA publish कर दिया ज तो यह draft issue किया जाएगा लोगों से comments लिये जाएंगे उन comments की रोशनिक में decision करें के final ISA issue किया जाएगा और जब ISA issue किया जाता है तो उसकी application date बता दी जाती है कि आज हम issue कर रहे हैं दो साल के बाद यह effective हो जाएगा accounting standard में भी सी तरह होता है ना जिस दिन accounting standard issue होता है उससी द अरे syllabus में ISA पढ़ना लाजमी नहीं है और हम ICAP की book को और syllabus को सामने रखके concept को cover कर सकते हैं इसी लिए यह मैं आपको जबानी कलामी समझाओंगा वरना मैं आपके सामने standard open करके आपको बता रहा होता कि आपने इसको पढ़ना है तो इसका structure समझ लेकिन easy structure आपको समझ आजा स्टेंडर्ड के different sections है पहला section जो बड़ा एहम section होता है objective का objective हमें क्या बताता है इस standard के आने का मकसद क्या है यह standard किसी issue को deal कर रहा होता है जैसे एक standard है जो यह बताता है उसका objective पढ़े ना तो उसका objective लिखा हुआ है how to obtain reasonable assurance on inventory यानि मतलब क्या हुआ कि inventory को कैसे verify करना है इस से related guidance हमें उस standard में मिलेगी एक और standard है जो बताता है how to obtain reasonable assurance on inventories जिस तरह आपके accounting standard के number है तो आई यह से 501 फार एक्जेंबल वो यह बताता है कि आपने inventory client की अगर है तो उसको किस तरीके से verify करना है एक standard है वो यह बताता है client के debtors है उनको कैसे verify करना है उसके objective में यह लिखा है एक standard objective में लिखा है अगर client के सिलाफ legal cases है उनको कैसे verify करना है यहां पे सिरफ लिखा होगा मकसद objective of this standard is to obtain reasonable assurance on this aligned item यह सिरफ लिखा है requirement में क्या लिखा होगा अबला procedures जो procedure perform करने से objective पूरा हो जाएगा जैसे अगर inventory WL multiply standard objective में लिखा होगा this Matt suggestions haven करो is legal cases ऌपीकल कैसे verify करना है रिकर यह लिखा होगा letter sent करो ठीक तो objective और requirement नों फरक समझ आया अच्छा explanation addition explanation and other explanatory material है तीसरा section बड़ा जो ये बताता है कि requirement को practically किस-किस तरीके से perform किया जा सकता है जैसे requirement कौन सी example ने पहले कौन सी example बताई मैं डेटर्स वाली objective में लिखा था डेटर्स को कैसे verify करना है requirement में क्या लिखा था confirmation letter sent अब explanation and other explanatory material में क्या लिखा हुआ है कि जब आप confirmation letter sent करेंगे ना हमेशा जवाब नहीं आएगा आपको कुछ cases में अक्सर cases में जवाब आजए कुछ cases में आंसर नहीं भी आएगा तो आपने क्या करना है वो यहां पे लिखा होगा कुछ cases में जब आपने reply किया जवाब आगया हमेशा जवाब agree नहीं करेगा फरक आएगा तो अगर फरक आए तो आपने उस difference को कैसे interpret करना है यह लिखा हुआ है यहां पर आपने letter के जरीए से send किया जो आप email के जरीए से आ गया SMS के जरीए से आ फोन काल आ गई तो कैसे इंटरपेट करना है यह है explanation and other explanation application and other explanation यह समझा गया जी हाँ additional procedure कह सकते हैं यह alternate procedure कह सकते हैं इसको यह further procedure कह सकते हैं इसको यह further करो लेकिन application and other explanation material में क्या लिखा होगा कि फर्स करो क्रोना वाइरस की वज़ए से आप start count नहीं कर सके महिने बाद गए तो क्या करना रिवर्स वर्शाव यह guidance में पता चला था मैं reverse working की जाज़त था है requirement क्या है और application and other explanation material होगा जो मैंने आपको बता दिया कि further guidance नहीं तरह clear हो गया आज के लेशेर का लास्ट कंसेप्ट कि आई एसे कौन बनाता है पता चल गया कैसे बनते हैं पता चल गया उनका structure क्या यह भी पता चल गया basic question क्या हमारे लिए कि इन आई एसे को follow करना लाजमी है कि हम 1920 कर सकते हैं सुनिए गधरा गोर से सुनिए गधरा गोर से concept है 30 are status of आई एसेज आई एसेज की क्या 30 है क्या status है अब सुनें एक simple एक sentence में बता रहा है आई एसेज का status यह 30 है कि आपने सारे आई एसेज की सारी requirements को पूरा करना है comply all requirements of all I.S.A. हर आई एसेज की हर requirement को पूरा करना है आपने काउंटी में कहीं एक disclosure पड़ा हुआ है these financial statements have been prepared in quarters with I.F.R.S. यह disclosure आता है ना आता है बड़ा है उस disclosure की interpretation में वो यह कहता है कि यह आपने disclosure सिर्फ उस सुरत में दे सकते हैं जब आपने सारे के सारे I.F.R.S. को follow किया अगर आपने कुछ I.S.A. को follow किया कुछ को नहीं किया तो आप यह line नहीं लिए exactly उसी तरह as auditor leader अचा मुझे यह पताईए हम अपनी audit report में वेकर यह लिख दे हमने audit अपनी मर्जी से किया है और दूसरी हमने audit I.S.A. के मताबी किया है यूजर किस पे ज़्यादा confident हो I.S.A. के मताबे लेकिन I.S.A. कहते हैं अगर आप अपनी report में यह लिखना चाहते हैं वह है adopted our audit in accordance with international standards on auditing तो कसम है आपको क्या क्या आपने हर I.S.A. की हर requirement को पूरा करना है एक ISA की एक requirement को भी पूरा ना ना किया यह लाइन नहीं लिख सकते हैं यह लाइन नहीं लिख सकते हैं यह जिन में रखिएगा हर ISA की हर requirement उसने का हां लेकिन दो exceptions हैं जिन में कोई requirement तो होगी लेकिन आप पूरा नाप करें तो खाया रहा है जैसे पहली अच्छा दोनों लफजों में आपने फरक रखना है एक में कह रहा है if not relevant दूसरा if not फरक क्या है कहते हैं अगर कोई standard या उसकी requirement not relevant हो तो उसको पूरा ना करो उसके बावजूद report में लिख सकते हो we have conducted our audit in accordance with ISS हमने का इसका क्या मतलब है example से बताओ उसने का फर्स कीजिए अगर क्लाइंट की inventory है तो आपने उसको physically relevant relevant का मतलब समझा है अगर क्लाइंट के data confirmation letter send करो एक क्लाइंट करने के लिए उसके data थे निवाडवांस पे काम करता था तो क्या आप confirmation letter send करेंगे लेकिन standard ने तो require किया वा करने है और भाई वह situation ही exist नहीं करती relevant नहीं है एक जगा पर standard ने कहा अगर auditor modified opinion issue कर रहा हो तो वह जिस चीज़ की वज़ा से opinion modified हो रहा है उसका report में जिकर करेगा वह जो भी मसला है उसका report में जिकर करना चाहिए ना standard ने का हुआ करेगा लेकिन फर्स किसे हमने audit किया और उसमें unmodified opinion दिया क्या जो modified opinion वाली information है हमें include करनी चाहिए लेकिन standard तो कहता है करेंगे relevant नहीं है relevant का मतलब समझाया कि वह जिस situation के लिए requirement है वह situation नहीं कर रहे अब सुनिए practicable का मतलब क्या practicable का मतलब यह है कि कोई requirement relevant तो है लेकिन कुछ practical issues की वज़ा से difficulties की वज़ा से हम उसको perform नहीं कर सकते हैं उससे evidence नहीं ले सकते हैं जैसे एक client की inventory exist कर रही है exist कर रहे हैं लेकिन year end पर count नहीं कर सके क्रोना वारिस की वज़ा से अब क्या देखे relevant है practical नहीं है इस सुरत में क्या करना है अब देखे उपर वाली situation में तो कुछ नहीं करना है लेकिन not practicable में क्या करना है standard कहता है आप alternative procedure से evidence ले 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 लिए alternative procedure से आप क्यूंकि हमें असल मकसद हमारा procedure नहीं है assurance evidence अब मैं आपको थोड़ा जरा logical ही सोचेगा critically standard में objective भी है requirement ही है requirement क्या बताती है कि इन चीजों के उपर अमल करके आप objective को पूरा कर लेंगे जरा सोचके बताईए objective और requirement दोनों में से बैसे दोनों ही होनी चाहिए और normal rule भी यही है कि requirement को पूरा करेंगे objective पूरा होगा लेकिन दोनों में से ज्यादा एहम कोन है objective शाप यही concept समझाना था objective ज्यादा है इस जो दूसरा procedure हम perform करते हैं ना पहले वाले की जगह पे इसको नाम note कर लीजे बार बार आएगा alternative procedure alternative procedure भी कुछ समझाए फिर से बताईए अगर हमारे client के debtors है ही नहीं requirement debtor है लेकिन एक debtor के साथ client का जगड़ा चल ला है दालत में अब confirm हमें वह जवाब ही नहीं देगा या देगा भी तो confirm नहीं करेगा कुछ और ही लिखके बेजेगा not practicable अच्छा not practicable है तो फिर इस situation में क्या करना है कुछ भी ना करे alternative procedure को बताएगा इस situation में alternative procedures क्या होंगे पहले बताएगा उसको जो चीजे बेची है उसकी नवाइसी चैक कर ले यानि से नवाइसी चैक कर ले कोई उनकी settlement हो गई होगी उसका क्या हाँ ठीक है चले यह रेंड के बाद क्यूंके यह रेंड से चले ठीक है इनको एक और सैलिज दे आपने कहा के सर वो जो डेटर था ना उसकी कुछ चैक कर लेंगे स्पोर्टिंग डाकॉमेंट्स से रिलेटिड आप उन डाकॉमेंट के कोई दो तीन ना बता दे स्पैस्फिक कौन कौन सी डाकॉमेंट है क्योंके एक होता है जेनल क्वेस्ट आंसर के सडी में कि हम यह लिख दें के आर्डिटर चैक स्पोर्टिंग सब्सक्राइशन इसके अग्जैमिन नंबर निया था और कहता है आप आडिटर मुझे बताओ कौन सी डाकॉमेंट ना मताओ से लिंवाई शाबाश डाटर का जो टी कांट अचाव गोड़ दिस्पैज नोड शाबाश गोड़ दिस्पैज नोड शाबाश दिस्पैज यह आगा आइए न्याग पहले बताया था एक होता है क्य रेक्सर मोजना उस प्लाए मेरे लिए जयाद रहे हैं क्या वहां पहंॹ अधिर में काम होता है वह भी आपने जाह नहीं किया तो बाहरें कर लेंगे ठेक सब् सब्सक्राइख नगें की ध्र-शाब किस्फिमर एक्नारीज्वमेंट किना गुस्टिन किसे पर खरते हैं तो उसे जो चेल लेके जाते हैं किस हलेजेज़ के लई कि हमने ये वसूल कर लिये इसे कहते हैं ही कि चलिए अब यह समझें भी नट प्रेlichkeit क्या परफार्म करेंगे यह डिस्कास हुए थे क्या हाँ बैकवड स्टैप नमर वान ती अगर 31 संबर था और 31 जनवरी को स्टाइब करें स्टैप नमर टू सेल्स को परचेज को रिवर्स करें स्टैप नमर थी स्पोर्टिंग डॉकुमेंट्स को भी जैक करना है ठीक है यह कंसर्ट समझा रहा है कि किस तरीके से में बता रहा है अब्जेक्टिव भी है रिक्वाइर्मेंट्स भी है ज्यादा है में अब्जेक्टिव अगर किसी स्टैशन में कोई रिक्वाइर्मेंट है पूरी नहीं कर सके तो क्या करना है और एक्जैम में बहुत सी केस स्टैडि वाला question होता है ना उसमें बहुत अच्छी होती है क्यों भला वो लिखा ओवा रटालक आया था लेकिन जहां पर alternative procedure की बात करता है वो फोड़ा बच जाते हैं वो क्या क्या क्योंकि वो professional judgment apply करके थोड़ा सोचना होता है लेकिन फिर भी iCAP जिन-जिन situation को पूछ सकता है ना जो standard में नहीं है लेकिन iCAP ने पूछी है या पूछ सकता है उन सब situation को cover करके हमने book में cover किया हुआ है आपने सिर्फ इतना करना है selective study कोई नहीं करने selective study कोई नहीं करने इंचाला आप requirement भी बता पाएंगे और जो किसी इस्वेशन में और यहां तक का लेक्चर आज का लेक्चर इसमें खास और पर जो मैंने भी यूज किया हुआ है हाँ यह ड्रोन कैमरा के जरिए से स्ट्राइब यह करोना के दिनों में तो बिल्कुल किया जा सकता है यह हाला कि स्ट्रेंड में कहीं में इसका जिकर नहीं है लेकिन आपकुछ सोचे क्या इस एविडियो में कुछ छुपा ले तो उसके भी उसने सब्सक्राइब करते हैं वहां पर इंपलाई होता है एक्जैंपल हम इसके साथ है इनका क्वेस्टन यह है जो मुझे समझ आया के नॉर्मली हम और करते हुए जैसे सेल्स की वेरिफिकेशन में हमने सेल्स के डाकॉमेंट सारी चेक कर लिए होंगे यह तो डेटर वाले केस में दुबारा क्यों कर रहे हैं देखे उसमें फरक हो सकता है हो सकता है कि डियूरिंग दियर कोई सिग्निफिकेंट सेल्स हों लेकिन वो कैश में हो यह debtors थे लेकिन उन्होंने ये rent से पहले payment कर दियो तो जब हम sales को verify कर रहे होंगे ना sales का area तो sales की total amount के point of view से verification कर रहे होंगे उसमें जो selection करेंगे वो sales की total figure को सामने रखे करते हैं लेकिन जब debtors को verify कर रहे होंगे ना तो वो चुके सिर्फ closing balance को represent कर रहे होते हैं जो के normally साल की आहरी एक दो महिने की sales होती है credit sales तो उसके लिए जो procedure हमारे separate होंगे और उसमें हमारी sampling का तरीका कार भी different होगा हाँ लेकिन चुके दोनों area is interrelated है तो बिलकुल अगर हमने already वो document sales में verify नहीं किये हुए तो हमें debtors को करना पड़ेगे लेकिन अगर already sales में वो transaction verify कर ली है जिनकी बज़ा से year end पे debtor record हुआ हुआ है तो फिर दुबारा करने की जुरूत नहीं है तो नॉर्मल में भी नार्मल डेटर के भी इन्वाइस कर रहे होते हैं और जिसका disputed debt receivable इसके भी documents check कर रहे हैं तो दोनों में फरक क्या हुआ फरक स्पोर्टिंग document फरक हुआ confirmation का नॉर्मल डेटर में हमारे लिए किसे भी डेटर में सबसे हम जो होता है न या आगे चलके हम पढ़ेंगे वो हता है confirmation उसकी reason क्या है क्या है क्योंकि confirmation external evidence बाकि जितने यह internal internal जली भी हो सकती है तो standard हम एक जगा पर सिखाता है external evidence is more reliable than internal evidence क्या सिखाता है external evidence is more reliable than internal evidence तो हम external evidence ज्यादा हासिल कर तो डेटर के case में मारा जो असल evidence होता है confirmation लेकिन चुके disputed data के साथ confirmation possible नहीं है तो फिर बाकी data में तो confirmation बेज़ देते हैं हम इसमें मजबूरान alternative procedure की तरफ जाना पड़ता है ठीक है जी non-assurance services में आपने सिर्फ दो एक्जेंपल जहें में रखनी है और तीसरा अधर का नाम यूज कर ले लेकिन अधर की एक्जेंपल आपके जहेंद में कोई ना है non-assurance engagement ऐसी engagement हो अब देखें फर्ज कीजिए मेरे पास एक student आया कहना का सर मैंने audit पढ़ना है ठीक है बढ़ाता हूं अगर तब वो मेरी instructions के मताबिक पढ़ेगा जिस तरतीब से मैं लेके चल रहा हूं जिस तरतीब से मैं question करवा रहा हूं जो home segment उसे मैं दे रहा हूं पढ़ना तो है मैंने लेकिन अपनी मर्जी मुझे ये topic करवाएं ये ना करवाएं इसके practice ज्यादा करवाएं इसकी कम करवाएं practice में ये engagement भी परफार्म की जाती है जिनमें client के instructions के मताबिक आप करते हैं लेकिन मुझे बताईए इसमें अगर soon fail हो जाता है मेरी को जिम्मेदारी है मैं एक प्रसंट जिम्मेदारी कि या ही आपकी instructions के मताबिक है तो जिम्मेदारी मेरी कोई नहीं तो basic difference और assurance engagement और हम जिम्मेदार हो सकते हैं लेकिन अगर non-nationalist engagement हो इसमें basic difference है client की instructions के मताबिक काम करते है क्लाइट के instructions के मताबिक काम में तबाई भी फिर जाए हमारे जिम्मेदारी कोई नहीं हमका था भाई तुम्हारे काने पे काम किया था अब आपको चैने आपने issue उठाया ना चोटे मोटे विसे मेरे प्लान था क्वेस्टन आपके साथ डिसक्स कर लूँ लेकिन वह easy reproduction वाल क्लाइंट है कहले है सर मैं एक बैंक का CFO हूँ हमारी एक ब्रांच है मैं पता चला है वहां पर ब्रांच मेंजर गड़ड़ कर रहा है वो बगाए security रखे लोगों को ना रिस्वर लेके करजे दे रहा है हम यह चाहते हैं कि आप उस ब्रांच में जाएं और उस ब्रांच मे 10 लाग से उपर जितने के भी करजे लोन हैं उनमें चेक करें security ली गई है कि नहीं ली गई हम गए हमने चेक किया assurance क्या इसमें रिपोर्ट बनती है याद रखे हर engagement की रिपोर्ट बनती है रिपोर्ट के बगार हमें पैसे नहीं मिलते हैं क्लाइट को क्या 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 पैसे लेंगे रिपोर्ट हर engagement की बनती है लेकिन उसमें हम कोई opinion नहीं नहीं देंगे क्यों हमने अपनी में उनके मताबी किया है बाद में पता चले कि उसने 10 लाग से उपर नहीं बलके 24-4 लाग होती है लेकिन नौन शोर्ण सेंगेजमेंट में मिल्कुल ही नहीं होती है हाँ अच्छा अब देखें आगे घुसे चले जा रहे हैं पहले मैंने अच्छा प्रक समझा गया अब इसके अंदर एग्रीड़ कंपाइलेशन में क्या फरक है यह यह अभी बढ़ा दिया तो लेकिन मैं डर के बता रहा हूं समझाए तो अच्छा ना समय कोई मस्था अग्रीड़ परसीजर नाम से जाहिर है ऐसे प्रसीजर परफार्म करना जो हमने क्लाइंट के साथ अग्रीड़ कर लिए अगर आप अप्सुने पहले पहले टेकनिकल वर्लिंग में अंसर बता रहा हूं जो सेंटर निका है क्या था कंपाइलेशन इस ए एन अकाउंटिंग नेचर इंगेजमेंट एग्रीड़ पोन प्रोसीजर इस एन अर्ड़िट नेचर इंगेजमेंट फिर एक्सलेशन में कह को कोई फाइनचर सेट में प्रिपेर करने के लिए के वो कमपाइलेशन और अगर क्लाइनट कहें कि आडिट प्रोसीजर पर फार्म को लेकिन मेरी मरजी से जैसे मैं यह नहीं प्रोसीजर कौन से इंगेजमेंट हो एग्रेट पोन प्रोसीजर समाझ आगे बात दोनों में कि नेच्टी जाब है। या अर्डेट नेचर की जाब है दोनों नौन ग्राइस नेशरेंस मेरा और यह मुझत ख़र हो किया हम एक ही कलाइन को इंगेजमेंट और नौन इस एंगेजमेंट दोनों साइमल्टेनियसली साइमल्टेनियसली प्रवाइड कर सकते हैं कि नहीं जी एक में ठारे हैं येस कर सकते हैं लेकिन क्या इससे कोई मसला सामने आता है ये कंपालेशन के एक्जेंपल सामने रखे बताएं मसला आएगा तो फिर अच्छा सिर्फ यह कि इससे आडिटर की इंडिपेंडेंस एफेक्ट होगी ना इसका हल किदर लिखा हुआ है इसका हल याद रखे code of ethics में है अब मुझे बताइए ना ठाल है अब मुझे बताईए क्या code of ethics हमारे शलबस में है के नहीं तो सोच के बताइए क्या इस सीचेशन को कि एक क्लाइट की हम financial statement प्रपेर कर रहे है उसी क्लाइट का अडिट भी कर रहे है इस सिचेशन में क्या मसले को हमने हल कैसे करना है क्या हमारे स्लेबस में भी है के नहीं है बिलकुल है इसलिए इसलिए इतनी देर से कलप रा था संजाने के लिए वलना बागल थो नहीं पूछा मैं पांच मुन इदरी लिगानों है ऐसे थोड़ी होता है तो चुके रेलिवेंट था लेकिन अभी बताने का मकसद नहीं राद अब भी नहीं होते हैं यह जिम्मेदार है इसमें जिम्मेदार होते हैं कल गड़वड आगी ना रेपूटेशन एफेक्ट होगी अच्छा इनका क्वेस्टन है स्टैसिश्टन आंसर में फरक टाइम ओवर हो गया है अगर आप इजाज़ते अभी दो हरफी बात भी बता द है एक्षन सेम है वर्डिंग कोई फरक ही नहीं हागर प्रोसीजर ही डिफरेंट है फिर गड़वड जैसे आई कैप ने लिखा आइटर चैक करेगा गुड़ डिस्पैस्ट नोट सेल इनवाइसे सेल आर्डर कस्टमारिक अनॉलिजमेंट और दूसरे स्वाइटर चैक स्पोर्टिंग डाकॉर्मेंट्स ओफ सेल्स ट्रांजेक्शन दोनों में फरक है पहले वाले के केस में पूरा नबर मिलेगा दूसरे केस में आदा नमबर मिलेगा ठीक है और अगर कोई तीसरा स्वाइट यह लिखते हैं आईटेशल वेरिफाइड इस यह वेरिफाइड इ जिसका कोशन नहीं मिलेगा समझ रहें तो कंसेप्ट सेम होना चाहिए वर्स डिफरेंट हो सकते हैं और अकसर चुके देखें काउंटिंग और थेरी में यही फरक होता है अकाउंटिंग में आपके फिगर एग्जेक्ट टैली टीच-टीच करके सलूशन के साथ मैच करती ह होती है ठेरी के किसी नहीं कर दियो नहीं होता हर स्वाट की अपनी है अपना सटेंट है उसमें हमेशा ऐसी होगा हमेशा फरक कभी अभी गरंटी दे कर रहा हूं कभी ऐसा नहीं आपका बड़ा भी मैच करेंगा बहुत भी जब आप प्रफेक्ट लेवल पर पहुंच एक एक लफज मैच नहीं होगा काउंटिंग नहीं है थेरी का बेपर अड़िट है इसमें कंसर्ट मैच करने हैं हमिशा कंसर्ट कम ज्यादा है वह आप मेरे से कमेंड करें सेंटेंस आगे पीछी है कोई यूशू नहीं है ठीक है चलिए आज के लागते हैं खत्म करते हैं अल मिशिन नहीं हम नहीं है यूशू झाल भ्रξे दूलिए यूशॉ आप अलागते हैं यूश बंगे खत्म कांवा ज्हित करने हैं चका ले ।ाब्साग है ज्यूश्या मैच क्अवा यू झाल झाल